नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्यम। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। राजकीय समारोह के साथ मनाई गई जननायक कर्पूरी ठाकुर की जयंती, भारत रत्न सम्मान देने की उठी मांग। वीर शहीदों के सम्मान में वीरांजलि कार्यक्रम का हुआ आयोजन, शहीदों के परिजनों को किया गया सम्मानित। गणतंत्र दिवस समारोह की तैयारी हुई तेज, डी एम और एस एस पी ने रिहर्सल परेड का किया निरीक्षण। राष्ट्रीय बालिका दिवस पर छात्राओं ने निकाली रैली, बाल विवाह के विरुद्ध आवाज बुलंद करने की कही बात। और जेल से निकलते ही चोर ने फर्नीचर गोदाम में चोरी का किया प्रयास, चढ़ा पुलिस के हत्थे। अब समाचार विस्तार से। बिहार में सियासत की जब भी चर्चा होती है तो सबसे पहले एक नाम सामने आता है, वह नाम है जननायक कर्पूरी ठाकुर का। गुदड़ी में छिपा लाल से मशहूर जननायक कर्पूरी ठाकुर की जयंती राजकीय समारोह के साथ आज मनाई गई। बता दें कि जननायक के विचार और दर्शन वर्तमान दौर के सियासतदानों को आईना दिखाती है। माना जाता है कि बिहार में चुनाव हो या राजनीतिक आयोजन, कर्पूरी ठाकुर का नाम लिए बिना वह सफल नहीं होता। हालांकि सत्ता और विपक्ष के लोग उनके विचारधारा पर चलने की बात जरूर करते हैं, लेकिन उसे आत्मसात नहीं करते हैं। इधर भागलपुर में रविवार को जदयू जिला कार्यालय स्थित लहरी टोला के कर्पूरी सभागार में स्वतंत्रता सेनानी जननायक कर्पूरी ठाकुर की जयंती मनाई गई। इस अवसर पर कहकशां प्रवीण ने कहा कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर की जयंती हमें न्याय के लिए संघर्ष की सीख देती है।
जयंती है और इस जयंती में भागलपुर जिला जनता दल यूनाइटेड के कार्यालय में सभी कार्यकर्ता श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं। उनके प्रति श्रद्धांजलि, सच्ची श्रद्धांजलि, उनके बताए हुए रास्ते पर चलना है। हमारे नेता नीतीश कुमार जी एक ऐसे नेता हैं जो कर्पूरी जी के बताए हुए रास्ते पर चलने का काम कर रहे हैं।
जननायक और गुदड़ी के लाल से मशहूर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर की संतानवीं जयंती पर जिले में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। भागलपुर के राष्ट्रीय जनता दल जिला कार्यालय में रविवार को पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर की जयंती पर राजद कार्यकर्ताओं ने श्रद्धांजलि अर्पित कर उन्हें नमन किया। इस दौरान युवा राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह पूर्व सांसद शैलेश कुमार उर्फ बुलो मंडल, जिलाध्यक्ष चंद्रशेखर यादव, नाथनगर विधायक अशरफ सिद्दीकी, प्रवीण कुमार समेत कई राजद नेताओं ने श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्हें गरीबों का मसीहा बताया।
बुलो मंडल ने कहा कि कर्पूरी ठाकुर ने सभी राजनीतिक दलों के लिए एक आयाम तय किया है, जिस पर चलकर समाज के हर तबके के लोगों की सेवा की जा सकती है। उन्होंने कहा कि राजद परिवार हमेशा से जननायक के आदर्शों और पद चिन्हों पर चलती है। इसके अलावा कई राजद नेताओं ने भी पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर द्वारा समाज के लिए दिए गए योगदानों को याद कर उनके बताए रास्ते पर चलने का संकल्प लिया।
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल के द्वारा हर साल चौबीस जनवरी को इनकी जो है जयंती समारोह हम लोग मनाने का काम करते हैं सदैव शुरू से ही। और आज चूँकि चौबीस जनवरी है, उनका जयंती हम लोग सभी राष्ट्रीय जनता दल के साथी आज एकत्रित हुए हैं। और जो कर्पूरी जी के द्वारा उनके द्वारा जो रेखा खींची गई थी, उनके द्वारा जो तमाम राज संदेश दिया गया था, तो निश्चय ही हम राष्ट्रीय जनता दल के सभी साथी उनके उस गुणों को, उनके उस दिए हुए लाइन रेखा पर हम लोग चलने का प्रयास करते हैं।
रोजगार देने का।
भागलपुर में मिशन वंदे मातरम फाउंडेशन एवं वेटरन्स इंडिया की ओर से आज वीरांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया गया। वहीं जवाहरीपुर स्थित वृंदावन विवाह भवन में सेवानिवृत्त सैनिक संघ के संयुक्त बैनर तले आयोजित प्रोग्राम में वीर शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई। इसके पूर्व कार्यक्रम का शुभारंभ लेफ्टिनेंट कर्नल अरविंद, पूर्व mayor doctor Veena Yadav, deputy mayor Rajesh Verma, पूर्व उप महापौर डॉक्टर प्रीति शेखर समेत कई अतिथियों ने दीप प्रज्वलित कर किया। इधर वीर शहीदों को नमन करते हुए वक्ताओं ने मंच से अपनी आवाज रखी, साथ ही सैनिकों के सम्मान में आयोजित वीरांजलि कार्यक्रम की प्रशंसा की। वहीं कार्यक्रम कोऑर्डिनेटर चंदन ठाकुर ने आमजन से अपील की कि देश की सीमा की रक्षा के लिए शहादत देने वाले जवानों के परिवारों की मदद के लिए आगे आएं।
एवं वेटरन्स इंडिया परिवार द्वारा संयुक्त रूप से कार्यक्रम किया जा रहा है। यह कार्यक्रम का मुख्य प्रारूप शहीदों के सम्मान में एवं पूर्व सैनिक जो सेवानिवृत्त संघ सैनिक हैं उनके सम्मान में किया जा रहा है। कुछ शहीद परिवारों को यहाँ पर आमंत्रित किया गया है जिनको कि हम लोग सम्मानित कर रहे हैं। हम लोग यह कार्यक्रम छब्बीस जनवरी की पूर्व संध्या पर हर साल करते हैं, लेकिन कुछ यहाँ पर जो सेवानिवृत्त संघ है, सारे बैंक में स्टाफ भी हैं, तो उनको कुछ जरूरी था, इसलिए यह कार्यक्रम का प्रारूप आज तैयार किया गया।
संघ भागलपुर इकाई द्वारा और मिशन वंदे मातरम द्वारा एक प्रोग्राम आयोजित की गई है जिसका नाम है वीरांजलि। वीरांजलि एक भूतपूर्व सैनिक को हम सम्मान देने के लिए, जो शहीद हुए हैं उसको सम्मान देने के लिए हम लोगों ने ये प्रोग्राम रखा है। और हमारे एक पूर्व नौसैनिक संतोष सिंह राख, जो कि एक पुस्तक लिखे हैं, एक मुट्ठी राख, उनका विमोचन भी होगा।
देश के बहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह की तैयारी अपने अंतिम चरण में है। इसको लेकर भागलपुर के जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन और एस एस पी निताशा गुड़िया रविवार को मुख्य समारोह स्थल सैंडिस कंपाउंड पहुंची, जहां तैयारियों का जायजा लेते हुए वरीय पदाधिकारियों ने आवश्यक दिशा निर्देश दिया। वहीं समारोह से पूर्व अंतिम परेड रिहर्सल पर ट्रेनी ए एस पी भरत सोनी ने डी एम एस एस पी समेत वरीय पदाधिकारियों को गार्ड ऑफ ऑनर दिया। इससे पूर्व डी एम ने परेड का निरीक्षण भी किया। बता दें कि प्रत्येक वर्ष भागलपुर के सैंडिस कंपाउंड में जिला प्रशासन की ओर से गणतंत्र दिवस मुख्य समारोह का आयोजन किया जाता है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के दौरान पहली बार गणतंत्र दिवस समारोह मनाए जाने को लेकर जिला प्रशासन विशेष तैयारी करने में जुटा है। मौके पर एस डी ओ आशीष नारायण समेत जिला और पुलिस प्रशासन के कई अधिकारी के साथ सुरक्षा बल और एन सी सी कैडेट मौजूद थे। राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर सामाजिक सांस्कृतिक संस्था समवेत भागलपुर द्वारा लालूचक, नाथनगर, अजमेरीपुर, बैरिया, कागजी टोला, KAHALGAON, अमरपुर BANKA, लखीसराय और बरौनी बेगूसराय जिले में एक साथ बालिका रैली एवं बाल विवाह के विरुद्ध संकल्प सभा का आयोजन किया गया। रैली में बड़ी संख्या में शामिल बालिकाओं ने बैनर तख्ती लेकर भ्रमण किया और समान अधिकार के पक्ष में नारे भी लगाए। रैली की समाप्ति पर संकल्प सभा का आयोजन किया गया। संकल्प सभा को संबोधित करते हुए वक्ताओं ने कहा कि लड़कियों को जन्म के पहले से ही अनेक प्रकार के भेदभाव का सामना करना पड़ता है, यहाँ तक कि उन्हें जन्म लेने के लिए भी संघर्ष करना पड़ता है। कन्या भ्रूण हत्या इसका ज्वलंत उदाहरण है। वहीं संकल्प सभा में उपस्थित किशोरियों ने बाल विवाह के विरुद्ध अभियान में अपने सक्रिय भागीदारी का संकल्प लिया। संकल्प सभा व रैली का नेतृत्व सुनील कुमार मंडल ने किया। हबीबपुर थाना क्षेत्र के शहजंगी लाल शाह फर्नीचर हाउस में चोरी करने आए चोरों को ग्रामीणों की सहयोग से पुलिस ने धर दबोचा। चोर की पहचान शाहजंगी पंचायत के खिलाफत नगर निवासी मोहम्मद आजाद के पुत्र मोहम्मद हमीद के रूप में हुई है। घटना को लेकर ग्रामीणों ने बताया कि हमीद पांच दिन पूर्व ही जेल से बाहर आया था और दिन दहाड़े बेखौफ होकर फर्नीचर के गोदाम में चोरी करने की कोशिश कर रहा था। वहीं फर्नीचर गोदाम के मालिक मोहम्मद विक्की ने बताया कि पड़ोसियों की मदद से चोर को पकड़ा गया। इधर घटना की सूचना मिलते ही हबीबपुर थाना पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और चोर को गिरफ्तार कर जांच में जुट गई है।
मामला ये वो संडे था, आज बंद था। मेरा नाइट गार्ड सुबह सात बजे यहाँ से चला गया और तकरीबन हम ईदगाह ग्राउंड में खेल रहे थे।
हाँ। हाँ।
तो संडे की छुट्टी में एक बार कॉल आया कि आपके मिल पर चोर है। तो बड़े भाई लोग मेरे जस्ट बगल में ही रहते हैं, वो लोग देखा तो चोर को पकड़ा। जब हम आए यहाँ तो देखते हैं पूरे में गोदाम में मेरे, जैसा कि आप खुद देख रहे हैं कि मेरे सामान का नुकसान हुई, बैटरी इधर पड़ा हुआ है पीछे आपके, पूरे में डीजल छीट दिया है, पूरे सामान के पूरा लॉकर तोड़ दिया है मेरा, जिसमें पूरा मेरा वही खाता रहता है, कुछ कैश भी रहता है।
और प्लस पूरा काफ़ी नुकसान पहुंचाया है, पूरे में डीजल छीट दिया, आग लगाने की योजना थी।
बिहार में एक ओर सत्ता में बैठे राजनेता अपने कार्यकाल की उपलब्धि गिनाने में लगे हैं, वहीं दूसरी ओर विपक्ष लगातार सुशासन का दावा करने वाली सरकार को दोहरी नीतियों का कटाक्ष कर रही है। इसी कड़ी में रविवार को स्टेशन चौक के समीप युवा कांग्रेस कमेटी के कार्यकर्ताओं ने जिले में बढ़ते अपराध को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का पुतला दहन किया। विरोध प्रदर्शन कर रहे युवा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने मुख्यमंत्री की कड़ी निंदा करते हुए कहा कि वर्तमान सरकार के कार्यकाल में अपराध चरम सीमा पर है और पूरे राज्य में अपराधी बेखौफ होकर अपराध को अंजाम दे रहे हैं। इधर प्रदर्शन के दौरान नीतीश कुमार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की गई। मौके पर युवा कांग्रेस कमेटी के कई कार्यकर्ता मौजूद थे।
ये प्रदर्शन बिहार में जो इतने बढ़ रहे अपराध जो है जिला से लेके प्रदेश तक, अभी देख लीजिए भागलपुर में कल का हुसैनाबाद का जो है घटना जो है गोलीबारी हुआ है, और अभी NauGachia में दो चार दिन पहले जो हुआ है यहाँ पे घटना, बैंक कैशियर से एक लाख तैतालीस हजार रुपये का लूट कांड हुआ है, ठीक है। और टीचर का जो छिनताई हुआ है वहाँ पे सोने का चैन वगैरह, इस इस मामले को लेके हम लोग यूथ कांग्रेस के सभी लोग, जितने भी लोग हैं यहाँ पे यूथ कांग्रेस के सभी लोग यहाँ पे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं।
अब वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मन की उदासी, नस, सिर दर्द, हिस्टीरिया, पागलपन, मिर्गी, अनिंद्रा, सेक्स रोग एवं नशा जैसे पुरानी शराब, गांजा, भांग, ड्रग्स एवं किसी भी प्रकार के पुराने नशे के इलाज हेतु संपर्क करें भागलपुर स्थित आनंद क्लिनिक, जो consultant neuropsychiatrist, sexologist, de addiction therapist के मशहूर डॉक्टर ऋषि आनंद की देखरेख में किया जाता है। अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस इस अस्पताल में ई ई जी, ई सी टी एवं एम बी टी के साथ साथ मरीजों के भर्ती हेतु चौबीस घंटे ए सी, नॉन ए सी, जनरल एवं स्पेशल वार्ड की सुविधाएं उपलब्ध है। आनंद क्लिनिक, लाजपत पार्क, घंटाघर के उत्तर, मोक्षदा स्कूल के समीप, मशाकचक, भागलपुर, बिहार।
ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। पटना के होटल चाणक्य में नई शिक्षा नीति और डिजिटल लिटरेसी पर आयोजित private school and children's welfare association के सातवें अधिवेशन में शनिवार को बिहार और विभिन्न प्रदेशों से आए लगभग दो सौ शिक्षाविदों ने विचार विमर्श किया। साथ ही इक्कीसवीं सदी की चुनौती को लेकर चर्चा भी की। इसके पूर्व कार्यक्रम का उद्घाटन A D G police doctor Kamal Kishore Singh, Bihar सरकार गृह मंत्रालय के विशेष सचिव विकास वैभव एवं private schools and children's welfare association के राष्ट्रीय अध्यक्ष साइमल अहमद ने किया। वहीं अधिवेशन में भागलपुर के जिलाध्यक्ष सह आनंद पब्लिक स्कूल के प्राचार्य डॉक्टर नवज्योति रंजन वर्मा को शिक्षा के क्षेत्र में किए गए उत्कृष्ट कार्य के लिए नेशनल एक्सीलेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इधर कार्यक्रम के दौरान कई राष्ट्रीय पुरस्कारों से सम्मानित डॉक्टर नवज्योति रंजन वर्मा ने कहा कि स्कूल प्रबंधकों और शिक्षकों ने लॉकडाउन जैसी विषम परिस्थिति में अडिग रहकर बच्चों की शिक्षा निरंतर जारी रखी, यह बड़ी बात है। साथ ही बताया कि वर्तमान युग टेक्नोलॉजी से लैस है और समय के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए डिजिटल लर्निंग मुख्य सहायक का रोल निभा रही है।
सबसे पहले तो इस पुरस्कार के लिए मैं पूरे भागलपुर के जो शिक्षक समुदाय हैं, जो शिक्षण संस्थान हैं, उन सबों को बधाई देता हूं और उनको समर्पित करता हूं ये। और मैं आपको बता दूं कि इसके लिए एक प्रक्रिया होती है, एक प्रेजेंटेशन देना होता है और प्रेजेंटेशन में देश भर के शिक्षाविद भाग लेते हैं, वो अपना प्रेजेंटेशन देते हैं और उसके बाद चयन होता है। पिछली बार भी दो हज़ार सत्रह में लखनऊ अधिवेशन में मेरा सिलेक्शन हुआ था, मैंने पार्टिसिपेट किया और उसके बाद वहाँ भी मुझे नेशनल अवार्ड मिला था।
भागलपुर जिला पुलिस एवं केंद्रीय रेलवे रेल यात्री संघ के संयुक्त तत्वाधान से पीरपैंती बाराहाट चौक एवं जगदीशपुर मोड़ पर तैंतीस लोगों के बीच हेलमेट का वितरण किया गया। इस दौरान यातायात नियम के प्रति जागरूक करने के लिए हेलमेट रखकर बाइक चला रहे बाइक सवारों को फूल माला पहनाकर हेलमेट पहनकर यात्रा करने की अपील की गई। इस दौरान पीरपैंती थानाध्यक्ष Rakesh Kumar, P M public school के चेयरमैन पंडित मनोज शास्त्री, राजद प्रखंड अध्यक्ष रंजीत शाह, कालीचरण शर्मा समेत कई लोग जागरूकता अभियान में शामिल हुए और केंद्रीय रेलवे रेल यात्री संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष विष्णु खेतान के प्रयास की सराहना की।
जा रहा है सड़क सुरक्षा माह जो पूरे भारतवर्ष में चलाया जा रहा है। ये अभियान हमारे भागलपुर जिला की एस एस पी मैडम नताशा गुड़िया जी के माध्यम से सभी थाना में जाकर हमारी संस्था केंद्रीय रेलवे रेल यात्री संघ, जिला पुलिस भागलपुर के संयुक्त तत्वाधान में हम लोग ये हेलमेट वितरण का निःशुल्क आयोजन कर रहे हैं, जिसमें हमारे स्थानीय जनप्रतिनिधि के साथ साथ स्थानीय लोग का बढ़ चढ़कर इसमें सहयोग मिल रहा है।
सभी लोग बढ़ चढ़ कर के भाग लिए। रोड पर जब मोटरसाइकिल से बिना हेमलेट का लोग चल रहा है तो घर में बच्चे इंतजार करते हैं और बच्चे इस आशा को देखते हैं कि हमारे पिता या हमारे भाई कब यहाँ घर से पर लौट कर के आएंगे। इसलिए जो यहाँ चलाया जा रहा है उनके द्वारा, पूरा जिला प्रशासन के द्वारा यह बड़ा ही सराहनीय कार्य है।
भागलपुर के सुल्तानगंज प्रखंड में विभिन्न जगहों पर सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर का जयंती समारोह पूर्वक मनाया और उनके पद चिन्हों पर चलने की बात कही। खादी ग्राम भंटार में राजद कार्यकर्ताओं ने प्रखंड अध्यक्ष मोहम्मद मेराज की अध्यक्षता में कार्यक्रम का आयोजन कर उनके चित्र पर पुष्पांजलि अर्पित की। साथ ही कार्यक्रम में राजद के आगामी मानव श्रृंखला को लेकर भी चर्चा की गई। कार्यक्रम को युवा राजद के प्रखंड अध्यक्ष बिहारी मंडल, पूर्व विधायक फणींद्र चौधरी एवं राजद नेता चक्रपानी हिमांशु ने भी संबोधित किया और स्वतंत्रता सेनानी कर्पूरी ठाकुर द्वारा दिए गए योगदानों की सराहना की। बांका अमरपुर थाना क्षेत्र के चिरैया गांव में एक दुकानदार से रंगदारी मांगने गए युवक को ग्रामीणों ने अवैध हथियार के साथ दबोच लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। गिरफ्तार युवक की पहचान शाहकुंड थाना क्षेत्र के बकचप्पर गांव निवासी सन्नी कुमार के रूप में हुई है। घटना को लेकर पीड़ित दुकानदार संजीव कुमार ने बताया कि सन्नी कुमार अपने तीन सहयोगियों के साथ पचास हजार रुपए की रंगदारी मांगने पहुंचा था और मना करने पर फायरिंग करने लगा, जिसमें दुकानदार बाल बाल बच गया। फायरिंग की आवाज सुनकर ग्रामीण दौड़ कर आए, लेकिन तब तक युवक के दो साथी मौके से फरार हो चुके थे। ग्रामीणों ने सनी कुमार को पकड़कर घटना की सूचना अमरपुर थाना को दी, जिसके बाद पुलिस ने चिरैया गांव पहुंचकर युवक को अवैध हथियार के साथ गिरफ्तार कर लिया। हालांकि मामले में पुलिस कुछ भी बताने से इनकार कर रही है। फिलहाल गिरफ्तार युवक का आपराधिक इतिहास खंगाला जा रहा है।
गोली चला दिया सर।
कौन?
वही जो अभी पकड़ के लाया है सन्नी कुमार की, क्या नाम है उसका, बकचप्पर।
कहाँ घर है उसका? काहे गोली चलाया?
रंगबाजी मांग रहा था पचास हजार।
कितना? कौन सी का दुकान है आपको?
अब मेरा कंजी का गल्ले का धंधा चलता है वहाँ सर।
गल्ले का।
हाँ।
तो रंगदारी पहले भी मांगा था?
नहीं सर, आज ही।
आज ही? क्या आदमी था ये?
दो तीन आदमी था।
एक और बिहार के मुखिया नीतीश कुमार जहां शहर से लेकर गांव-गांव तक बिजली पहुंचाने के लिए युद्ध स्तर पर कार्य कर रहे हैं, तो दूसरी ओर विभागीय पदाधिकारियों के द्वारा बिजली आपूर्ति के लिए लोगों का शोषण किया जा रहा है। मुंगेर के संग्रामपुर प्रखंड में बिजली कनेक्शन देने के नाम पर विद्युत कर्मियों के द्वारा अवैध वसूली करने का मामला सामने आया है। मामले को लेकर कपड़ा गांव निवासी अनिल कुमार ने बताया कि पिछले साल अगस्त महीने में उन्होंने ऑनलाइन आवेदन कर अपना कनेक्शन लेने के लिए विभाग से गुहार लगाई थी, पर कनेक्शन के नाम पर उनसे पंद्रह हजार रुपए की डिमांड की गई। साथ ही बिजली मिस्त्री के द्वारा धमकी भरे लहजे में कहा गया कि यदि पूरे पैसे नहीं दिए गए तो घर में लगाया गया मीटर उखाड़ लिया जाएगा। अब सवाल यह उठता है कि क्या सरकार के वादे सिर्फ कागजों तक ही सीमित हैं या फिर इस पर अमल भी किया जाएगा। विभागीय पदाधिकारियों की उदासीनता के कारण जनता को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
ऑनलाइन करवाए ना, तो ऑनलाइन करवाए, उसके बाद बोला कि जो है ये आवेदन जो है सही ना है।
हाँ। हम्म।
तो हम बोले कि क्या दिक्कत है इसमें, कोई फॉल्ट है कि बताइए। तो बोला कि नहीं, पाँच सौ रुपया लगेगा तब ठीक हो जाएगा।
कौन
वहाँ जो कंप्यूटर पर बैठता है संग्रामपुर ऑफिस में, हाँ, तो उसके बाद वहाँ दिए तो ठीक कर दिया।
ऑफिस में? अच्छा। हम्म।
ठीक है, ठीक कर दिया, हमारा ऑनलाइन हो गया।
हम्म। हम्म।
ऑनलाइन हो गया, उसके बाद जो है <clears throat> छठा महीना जा रहा है, छः महीना हम दोगे।
हम्म।
पहले एस डी ओ जो था उसको भी बोले तो भी बोला कि नहीं, कम से कम बारह तेरह हजार रुपया लगेगा तब तो कनेक्शन होगा, नहीं तो मेरा ट्रांसफार्मर में लोड देने का सक्षम में ना है।
हम्म।
अब अंत में चलते चलते एक नजर फिर से डालते हैं आज की हेडलाइंस पर।
राजकीय समारोह के साथ मनाई गई जननायक कर्पूरी ठाकुर की जयंती, भारत रत्न सम्मान देने की उठी मांग। वीर शहीदों के सम्मान में वीरांजलि कार्यक्रम का हुआ आयोजन, शहीदों के परिजनों को किया गया सम्मानित। गणतंत्र दिवस समारोह की तैयारी हुई तेज, डी एम और एस एस पी ने रिहर्सल परेड का किया निरीक्षण। राष्ट्रीय बालिका दिवस पर छात्राओं ने निकाली रैली, बाल विवाह के विरुद्ध आवाज बुलंद करने की कही बात। और जेल से निकलते ही चोर ने फर्नीचर गोदाम में चोरी का किया प्रयास, चढ़ा पुलिस के हत्थे। आज की बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।